Hello and welcome to cook with Premlata. आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं बैगन की कढ़ी बनाने जा रही हूँ तो उसके लिए देखिए मैंने क्या क्या इंग्रेडिएंट लिए हैं। ये अदरक, लहसुन, मिर्च है, अपने हिसाब से आप लीजिएगा, जितने भी इंग्रेडिएंट लीजिएगा अपने हिसाब से लीजिएगा, फैमिली के अकॉर्डिंग। तो ये बैगन है, बैगन को मैंने इस तरह से कट किया है और प्याज और मिर्च भी है। तो मिर्च को मैंने लंबा लंबा भी काटा है और अदरक, लहसुन, मिर्च के साथ भी, भी उसका अलग पेस्ट बनाऊंगी। तो देखिए कैसे बनाती हूँ उसके लिए। तो मैंने दो चम्मच तेल लिया है, उसमें जीरा, जैसे तेल गर्म हो जाएगा तो जीरा डाल दूँगी। तो एक चम्मच भर के आप जीरा डालिएगा। और ये जो मिर्च मैंने लंबा लंबा स्लाइस करके रखा हुआ है उसको मैं डाल दूँगी। बीच से चीरा लगा के डाला है मैंने। और ये प्याज है, तो एक बड़ा प्याज है, आप चाहें तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। और अदरक लहसुन मिर्च का जो मैंने पेस्ट बनाया है, तो आप मिर्च पीस पीस के भी डाला है, काट के भी डाला है, तो आपकी मर्ज़ी है। आप दोनों तरह से मिर्च लेना चाहते हैं कि एक ही मिर्च लेना चाहते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, आप कैसे लेना चाहते हैं। तो इस तरह से इसको अच्छी तरह से भून लीजिए। और बैगन को मैंने धो लिया है और धोने के बाद इसको इसमें डाल के मैं अच्छी तरह से भूनूँगी। तो बैगन को ज़्यादा देर नहीं लगता बैगन भूनने में, तो बैगन को डाल के अब अच्छी तरह से भून लीजिएगा। और एक तरफ मैं अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट भी तैयार कर लूँगी, ताकि इसको भूनते भूनते वो पेस्ट भी अच्छी तरह से तैयार हो जाए। तो पेस्ट अपने हिसाब से आप डालिएगा, एक चम्मच डालिए, दो चम्मच डालिए, तीखा आपको कितना चाहिए उस हिसाब से आप उसका पेस्ट बनाइएगा। मिर्च क्योंकि मैंने काट के भी डाला है तो इस हिसाब से मैं पीसने में थोड़ा सा हिसाब से ही डालूँगी, क्योंकि बच्चे भी खाना है, बच्चे को भी खाना है, तो बच्चे के हिसाब से आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा तीखा कितना चाहिए। तो कढ़ी में थोड़ा सा क्या होता है, खट्टापन से तीखा दब जाता है, तो उतना दिक्कत नहीं होगा। तो ये देखिए एक से डेढ़ चम्मच मैंने इसको पेस्ट ले लिया है इसका, और काट के भी डाला है। चार चम चार पांच मिर्च है जो मैंने काट के डाला है। तो इसको अच्छी तरह से आपको भूनना है। और नमक भी मैं साथ में डाल देती हूँ। नमक थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा क्योंकि दही है तो दही में नमक थोड़ा ज़्यादा ही लगता है। तो दो चम्मच अगर नॉर्मली सब्ज़ी बनाएंगे तो एक एक चम्मच जैसे ये बैगन में आराम से एक जो चम्मच मैं यूज़ करती हूँ एक चम्मच आराम से हो जाएगा। और ये देखिए, और कढ़ी है तो कढ़ी में दो चम्मच अढ़ाई चम्मच लग जाता है। तो ये देखिए दही है, ये दही को मैं अच्छी तरह से घोंट दूँगी। और बेसन है तो बेसन भी एक कटोरी, जैसे मुझे बेसन जो नॉर्मली कटोरी हर कोई के घर में जो दाल खाने के होते हैं वही कटोरी में मैं एक कटोरी इसको बेसन डालूँगी और अच्छी तरह से इसको घूंट दूँगी।
आप चाहे तो इसमें अजवाइन डाल के घोंट लीजिएगा। आप कढ़ी में अजवाइन ज़रूर डालिएगा, मैंने डाला था तो स्किप हो गया। तो जीरा अजवाइन दोनों का फ़ोरन ज़रूर डालिएगा। तो अजवाइन में डाला था मैंने तो वो दिखाना भूल गई थी, स्किप हो गया था। तो आप अजवाइन ज़रूर डालिएगा, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से अच्छी तरह से उसको कुक कर लीजिए। देखिए बैगन और ये मेरे अच्छी तरह से कुक हो गया, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको ढक के पकाइए या खुला पकाइए, बहुत जल्दी गल जाता है। तो हल्दी मैंने ले लिया है एक से डेढ़ चम्मच। कढ़ी में थोड़ा सा हल्दी थोड़ा सा ज़्यादा होता है, नॉर्मली सब्ज़ी में आप आधा चम्मच में हल्दी में चल जाता है, लेकिन कढ़ी में क्या है थोड़ा कलर के लिए ज़्यादा मैंने डाला है। देखने से भी अच्छा लगता है, लुक भी और टेस्ट भी। तो मैंने एक चम्मच भर के इसको डाला, एक से डेढ़ चम्मच। तो नॉर्मली ज़्यादा बड़ा चम्मच मेरा नहीं है। तो देखिए अच्छी तरह से कुक हो गया है। बस थोड़ा पानी डाल के मैं इसको बैगन को पकने के लिए डाल दूँगी। पानी के हिसाब से वो पकेगा, ताकि पानी मैं डाल दूँगी और अच्छी तरह से ये बैगन पक जाए, तब मैं दही डालूँगी इसमें। तो ये देखिए ये दही है। तो दही को बेसन डाल के मैंने अच्छी तरह से दल घुटनी में इस तरह से घोटा है और अच्छी तरह से मेरा घुट गया है। उसके बाद मैंने लम्स इसमें नहीं रहना चाहिए, तब तक आपको घोटना है इसको। और जब लम्स ख़त्म हो जाए तो एक तरफ़ देखिएगा जब बैगन अच्छी तरह से उबल जाए, पक जाए, तब इसको डालिएगा, क्योंकि खट्टा डालने के बाद बैगन नहीं पकता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, बैगन पकने के बाद ही आपको दही डालना है। तो जब अच्छी तरह से बैगन पक जाए तो बस ये देखिए मेरा अच्छी तरह से ये उबल रहा है। बस ये अच्छी तरह से उबल जाए, उसके बाद मैं इसमें दही डालूँगी। तो देखिए मैंने पानी डाल के इसको ढकने के लिए रख दिया है। तो आप ढक के पकाइए या खुला ही पकाइए, ये बहुत जल्दी पक जाएगा। और ये देखिए अच्छी तरह से ये पक रहा है। तो मैं बस इसी स्टेज में जो दही और बेसन का घोल बनाई हुई हूँ, बस इसको डाल देना है। और डालने के बाद इसको मिलाइएगा ज़रूर, नहीं तो ये गांठें भी पड़ जाएगी और ये दही फट भी जाएगा, क्योंकि गर्म है तो ये दही फटने का ज़्यादा डर है। तो इस समय, इस स्टेज में आप सारे काम छोड़ के सबसे पहले इसको हिलाना ज़रूर शुरू कर दीजिएगा। तो क्योंकि ये दही फटने का ज़्यादा डर रहता है इसी चांसेस पे, तो ज़्यादा चांसेस यही रहता है। तो इस समय एकदम लगातार इसको हिलाते रहिए, हिलाते रहिए। जैसे हल्का सा ये दही गर्म होने लगेगा, बस आप आप इसको हिलाना बंद कर दीजिएगा। और जैसे दही में कम से कम आपको चार से पाँच सेकेंड आपको इसको लगातार हिलाते रहना है। और ये दही थोड़ा थोड़ा आँच तेज़ करके आप हिलाते रहिए, बस ये थोड़ा देरी में ये आराम से ये नॉर्मल हो जाएगा। जो दही गर्म हो जाएगा तो आपको इतना दिक्कत नहीं होगा। तो बस ये देखिए मेरा हो गया है। तो मैंने जितना पानी मुझे चाहिए वो मैंने उतना पानी इसमें डाल दिया है, क्योंकि बेसन डाला हुआ है तो दही गाढ़ा हो, हो रहा था, तो मैंने इसमें और थोड़ा पानी ऐड कर दिया, क्योंकि उबलने के लिए भी इसको जगह चाहिए। तो इस हिसाब से तो जब ये अच्छी तरह से उबलने लगा तो देखिए कितनी अच्छी तरह से ये उबाल आ रहा है। बस इसको कढ़ी को एक बात का आपको ध्यान रखना है कि दही को बहुत अच्छी तरह से उबालना है और ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आए। दही को उबालने से ही इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे नया चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा। और ये देखिए कमेंट करना नहीं भूलिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, कमेंट आप नहीं करते हैं, कमेंट करिए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और ये देखिए ये दही का कढ़ी बन के तैयार हो गया बैगन की। Thanks for watching my video, bye.